नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी और हमारी खास पेशकश नगर संग्राम में आप सभी का स्वागत है। नगर निकाय चुनाव का बिगुल बजने के बाद से ही सभी पार्टियाँ अपना जोर दिखाने में लगी हुई हैं। इसी बीच प्राइम टीवी की टीम भी प्रत्याशियों के बीच पहुँची। वहीं भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड नंबर बहत्तर के सपा प्रत्याशी रजी हसन ने प्राइम टीवी से खास बातचीत की है। बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि उनका इस क्षेत्र में भले ही ये पहला चुनाव है, लेकिन जनता का उन्हें लगातार समर्थन मिल रहा है। इसी बीच उन्होंने क्षेत्र से भाजपा पार्षद पर भी आरोप लगाए हैं कि भाजपा पार्षद ने क्षेत्र में कोई विकास का काम नहीं किया है। सुनिए इस दौरान सपा प्रत्याशी रजी हसन की हमारे संवाददाता से खास बातचीत।
नगर निकाय चुनाव की घोषणा होते ही सभी पार्टियाँ अपना जोर लगाने में जुटी हुई हैं कि इस बार किसकी जीत होगी। इस मामले को लेकर आज प्राइम टीवी की टीम भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड पहुँची हुई है, जो वार्ड नंबर 75 है। यहाँ पर जो सपा के प्रत्याशी हैं रजी, उनसे भी हम बात करेंगे क्योंकि ये लगातार लोगों के बीच भी पहुँच रहे हैं, उनसे संवाद भी कर रहे हैं, उनकी जन समस्याओं को लेकर मुद्दा भी उठा रहे हैं। लेकिन इस बार जो चुनाव का मेन मुद्दा होगा वो किस मुद्दे पर लेकर के इनकी लड़ाई है और कैसे अपनी जीत हासिल करेंगे, कैसे लोगों के बीच अपनी पकड़ बना रहे हैं। रजी जी, पहले तो आपका प्राइम टीवी पर बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए, जिस तरीके से आप सपा के प्रत्याशी हैं, इससे पहले आप दूसरे वार्ड से लड़ते थे, लेकिन इस बार नया वार्ड, नई पहचान, लोगों के बीच आप किस तरीके से पहुँच रहे हैं, कैसे पकड़ बना रहे हैं?
देखिए, पहले तो भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड की सभी जमानी जनता का दिल से धन्यवाद, आभार पर प्रकट करता हूँ कि मेरे यहाँ पर आते ही जिस तरह से जन सैलाब एवं जन समस्याएँ हमारे पास आ रही हैं, इससे प्रतीत होता है कि समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी होने के नाते मुझे बहुत सारा भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड के जनता का प्यार मिल रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। और जहाँ तक रही बात मुद्दों की कि किस मुद्दों पे भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड में चुनाव आप लड़ेंगे, देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड बहुत अच्छा वार्ड है, इसका नाम ही कितना अच्छा, भारतेंदु हरिश्चंद्र वार्ड। भारत भारत की संस्कृति इससे जुड़ती है और कहीं ना कहीं इस वार्ड में सबसे बड़ी समस्या सफाई व्यवस्था की है। कहा तो कह कहा तो गया कि सबका साथ, सबका विकास और सबका सम्मान और सब स्वच्छता अभियान, कहाँ पर है स्वच्छता अभियान? हमारे ज्येष्ठ कार्यालय के बगल में इतने ही ज़्यादा गंदगी, इतने ज़्यादा कूड़े का अंबार लगा हुआ है कि मुझे शर्म आती है कि बताइए कि सबका साथ, सबका विकास और स्वच्छता अभियान हमारा कहाँ गया। हम समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी होने के नाते इस चैनल के माध्यम से बड़ी जिम्मेदारी से कह सकते हैं कि जिस दिन इसरो इस जिस दिन इस वार्ड की जनता ने मुझे अपने भाई के रूप में, अपने बेटे के रूप में, जनता का बेटा के रूप में प्रतिनिधित्व करने का मौका दिया, सबसे पहले सफाई व्यवस्था का कारण है, उसको सफाई को दुरुस्त करेंगे।
रजी जी, एक सवाल यह है कि इससे पहले यहाँ पर बीजेपी की प्रत्याशी थी जो जीती भी थी और उन्होंने, उनका दावा है कि उन्होंने यहाँ पे काफ़ी काम किया, लेकिन जो समस्याएं थी, समस्याएं जस की तस बनी रही थी, तो उन समस्याओं का आप किस तरह से निस्तारण करेंगे?
देखिए, बीजेपी के जो सभासद थी यहाँ पर के, तो वो तो एक सिर्फ एक वार्ड की नहीं, एक मोहल्ले की सभासद थी। क्योंकि जब आप किसी भी पार्टी के होते हैं, प्रतिनिधि करते हैं, जब आपको जनता पार्षद चुनती है या सांसद चुनती है, तो पर्टिकुलर आप किसी मोहल्ले के, किसी शहर के नहीं होते। आप वहाँ की रहने वाली जितनी जनसंख्या होती है उसके आप सभासद और सांसद होते हैं। और ये कह के टाल देना कि हमको वहाँ से वोट नहीं मिलता है और हम वहाँ काम नहीं करेंगे, तो ये सबसे बहुत ही गंदी बात है। और समाजवादी पार्टी इसका विरोध करती है। समाजवादी पार्टी को जितना भी वोट मिलेगा उसको मैं स्वीकार करूंगा, चाहे वो जितना मतलब जीत के रूप में हो और चाहे वो किसी रूप में भी हो। हम जनता के नेतृत्व के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे और हम कभी ये नहीं कह सकते कि जो है हमें वहाँ से वोट नहीं मिला। हमें जहाँ से वोट नहीं मिला, हम वहाँ सबसे ज़्यादा काम करके उनका भी दिल जीतना चाहेंगे कि ताकि आने वाले अगले चुनाव में हम पूरे वार्ड को अपने साथ लेकर चलें और ज़्यादा से ज़्यादा वोट पाकर जनता का काम करें।
ये थे रजी जी जो इस वार्ड से प्रत्याशी हैं, लेकिन जो यहाँ पर ये शाकिर अली जी खड़े हैं, क्योंकि ये इस वार्ड के निवासी भी हैं और लगातार समस्याओं को लेकर आवाज़ भी उठा रहे हैं, लेकिन अब समर्थन इन्होंने सपा को दिया है क्योंकि ये क्षेत्र के निवासी होने के साथ साथ आखिर इनका क्या मुद्दा है, कैसे लोगों को कनेक्ट करके सपा की ओर लोगों का रुझान ला रहे हैं।
मैं शाकिर अली इस वार्ड से पिछली बार चुनाव भी लड़ा था। इस बार मेरा छोटा भाई रजी हसन चुनाव लड़ रहा है। मैं इसका पूरा समर्थन करता हूं क्योंकि पिछले पाँच सालों में माननीय रूपाली जी यहां से सभासद रहीं, लेकिन कोई काम नहीं किया। उनसे जब कोई क्षेत्रीय काम करने के लिए कहा गया तो उन्होंने बोला कि भाई हमें पलटन और बिलीगारस से वोट नहीं मिली। तो किसी भी प्रतिनिधि का ये दायित्व नहीं बनता है कि वो सिर्फ एक जगह ही का देखे, उसको तो सबको लेकर के चलना है। तो आप जब कोई काम कराने के लिए आपके पास जाती है जनता, आपको चुनती है, तो आप उससे आप सीधे यही कह देते हैं कि मुझे कटरा पलटन से वोट नहीं मिली। तो ये उनका एक हम लोगों जो चाहते हैं कि कम से कम अपना प्रत्याशी कोई जो हो, जो हम लोगों की स्वच्छता और नाली और रोड सफाई जनता को क्या चाहिए, यही चाहिए। तो अगर उस मुद्दे पर काम करेगा तभी तो हम उसको चुनेंगे। तो इस बार हमने अपने छोटे भाई को दिया है, समर्थन दिया है और इसको हम लोग कोशिश करके जनता के बीच में लेकर के जा रहे हैं और जनता का पूरा समर्थन हमें मिल रहा है और इंशाअल्लाह।
हम लोग कामयाब होंगे और हमारी पूरी टीम पूरी बराबर चल रही है। रात में 10-11 बजे तक का हम लोग कन्वेंसिंग करते हैं और पूरे समय
क्या लग रहा है, क्या लग रहा है जिस तरीके से लोगों के बीच आप जा रहे हैं, कैंपेनिंग कर रहे हैं, चौपाल कर रहे हैं, क्या लग रहा है समर्थन किस तरीके का जा रहा
बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है, बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है। जहाँ जहाँ जाता हूँ हर आदमी कहता है कि शाकिर भाई आपको पाँच साल पहले यही कर लेना चाहिए था और आपने जो अब इस बार किया है और बहुत अच्छा मैसेज आ रहा है इसका।
है? तो जिस तरीके से ये सपा प्रत्याशी हैं और यहाँ पर जो इस बार खड़े हुए हैं, फिलहाल इनके लिए वार्ड नया है, लेकिन जो उनके समर्थन में शाकिर हैं तो उनका वार्ड पुराना भी है, क्योंकि वो इससे पहले यहाँ से चुनाव भी लड़ चुके हैं। लेकिन जो जनता की बात है वो जनता किसको यहाँ का ताज पहनाएगी ये इलेक्शन के बाद ही मालूम चल पाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV lucknow.
तो वार्ड नंबर बहत्तर से जहाँ सपा प्रत्याशी पहली बार चुनावी मैदान में है, तो उन्होंने कहा कि भले ही मैं पहली बार चुनावी मैदान में हूँ, लेकिन जनता का मुझे भरपूर समर्थन मिल रहा है। तो वहीं नगर निकाय चुनाव में इस बार लाला लाजपत राय वार्ड से सपा ने युवा प्रत्याशी के रूप में शैलेंद्र वर्मा को उतारा है। शैलेंद्र वर्मा युवा है और सालों से लगातार जनता के बीच अपना योगदान भी दे रहे हैं। बता दें कि कोरोना महामारी में भी इस युवा ने लोगों के बीच रहकर अपनी एक पहचान बनाई थी, लेकिन ये पहचान क्या नगर निगम चुनाव में उन्हें जीत दिलाएगी? चलिए सुनिए युवा प्रत्याशी शैलेंद्र वर्मा ने क्या कुछ कहा है।
Prime TV की टीम अब पहुँच चुकी है लाला लाजपत राय वार्ड, जहाँ से सपा ने अपना युवा प्रत्याशी उतारा हुआ है जो लगातार जनता के बीच बना हुआ था। फिर बात की जाए चाहे कोरोना काल की या फिर अन्य समस्याओं के बीच, लगातार वो लोगों के बीच पहुँच रहे थे, लेकिन इस बार जिस तरीके से सपा ने उम्मीद जताई है तो युवा प्रत्याशी को उतारा है, तो हम उनसे बात भी करेंगे कि आखिर लोगों के बीच वो पहुँच रहे हैं तो कैसे लोग उनसे कनेक्ट होंगे, क्योंकि वो लगातार पाँच सालों से काम करते चले आ रहे हैं। इस बार टिकट भी मिल गया है सपा से, तो किस तरीके से सपा को जीत दिलाएंगे?
मैं शैलेंद्र लोधी, लाला लाजपत राय वार्ड से समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी हूँ और मैं समाजवादी पार्टी को यहाँ कई पाँच छः सालों से यहाँ मैं समाजवादी पार्टी के लिए काम कर रहा था। इस बार विधानसभा चुनाव में मैंने पूजा शुक्ला जी को चुनाव लड़ाया और कभी जो भविष्य में वोट यहाँ नहीं मिलता था, इस बार विधानसभा चुनाव में उनको अधिक से अधिक वोट मिला। और मैं दिन रात चौबीस घंटे जनता की सेवा में लगा रहता हूँ। कोविड में था, आप जानते ही हैं भैया सब कुछ, कोविड में आपने मेरी खबरें भी लगाई। मैंने कोविड में सैनिटाइज़ किया, राशन बांटा और खाने के लिए जो फुटपाथ पे लोग जा रहे थे खाना खिलाया, कपड़े बांटे और पानी नाश्ता कराया, सब कुछ कराया। और वार्ड में जितनी भी समस्या होती है, चाहे पानी की हो, चाहे नाली की हो, चाहे सीवर की हो, चाहे रोड लाइट की हो, किसी भी तरीके की समस्या होती है तो जनता के बीच में खड़ा रहता हूँ, चाहे सुख दुख का माहौल हो, चाहे जैसा हो।
शैलेंद्र, शैलेंद्र, मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से आप अभी युवा हैं, युवा होने के साथ साथ आप कई लाइन चुन सकते थे, लेकिन आखिर राजनीतिक लाइन चुन करके पार्षदीय चुनाव लड़ रहे हैं, वजह क्या रही?
मेरा जनता की सेवा करना ही मेरा लक्ष्य है। मैं जनता की सेवा करना चाहता हूँ, लोगों के साथ सुख दुख में खड़ा होना चाहता हूँ, बस यही मेरा लक्ष्य है, सेवा करना।
जनता का कितना सहयोग मिल रहा है, क्योंकि जनता के बीच भी जा रहे हैं, लगातार सालों से मेहनत भी करते आ रहे हैं, जनता का क्या सहयोग है?
जनता पूरी तरीके से मन बना चुकी है हमारे लिए। जनता इस बार हमें को ही जिताएगी। एक युवा चेहरा हूँ और कई बार कई पार्षद जीते और वो पार्षद फिर बाज़ार में है, जैसे मार्केट में है कह सकते हैं, बाज़ार में कह सकते हैं या क्षेत्र में कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, मगर जनता इस बार युवा प्रत्याशी चाह रही थी। समाजवादी पार्टी ने हम पर भरोसा किया है और इस बार मैं समाजवादी पार्टी को इस, इस वार्ड से जीत के दिखाऊंगा।
तो जिस तरीके से ये शैलेंद्र थे, युवा हैं, लेकिन युवा पर जिस तरीके से भरोसा दिखाया गया है, क्या शैलेंद्र वर्मा इस भरोसे को कायम कर पाएंगे? वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV, लखनऊ।
तो वहीं नगर निगम से वंचित रहा ये गांव मोहल्ला अब नए वार्ड में शामिल हो चुका है। ये नया वार्ड जानकीपुरम तृतीय वार्ड नंबर 22 है। जैसे ही ये नया वार्ड नगर निगम में शामिल हुआ तो लोगों ने यहाँ पर अपनी जोर आजमाइश भी शुरू कर दी। इस वार्ड में कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी उतारकर जीत की दावेदारी की है, तो वहीं इस वार्ड में कांग्रेस ने मोहम्मद शमीम कुरैशी पर भरोसा दिखाया और उनको जनता के बीच उतार दिया है। इस नए वार्ड में पकड़ को मजबूत बनाने के लिए प्रत्याशी के साथ कांग्रेस नेता नकुल दुबे भी जनता के बीच पहुंचकर लोगों से संवाद कर रहे हैं। सुनिए प्राइम टीवी के संवाददाता की नए वार्ड के नए प्रत्याशी शमीम कुरैशी से खास बातचीत।
जानकीपुरम तृतीय वार्ड नंबर 22, अभी ये नया वार्ड बना है और यहाँ पर प्रत्याशी भी खड़े होकर अपना जोर दिखाने में लगे हुए हैं, लेकिन अभी तक ये वार्ड नगर निगम में नहीं था तो इसका विकास भी नहीं हुआ था। लेकिन अब विकास की बातों को लेकर के सभी प्रत्याशी अपना जोर लगा रहे हैं। लेकिन हमारे साथ जो जानकीपुरम तृतीय वार्ड नंबर 22 से कांग्रेस प्रत्याशी मोहम्मद शमीम कुरैशी जी मौजूद हैं, क्योंकि इनकी जो जोर आजमाइश है उसको लेकर नकुल दुबे खुद उतर चुके हैं और वो भी लगातार लोगों से संवाद भी कर रहे हैं। इनसे हम बात करेंगे कि आखिर जो इस बार मुद्दा है चुनाव का, क्या मुद्दा रहेगा लोगों के बीच?
देखिए, मुद्दा यही है कि हम लोग का अभी नया वार्ड बना है, बड़ा क्षेत्र है, बड़ा क्षेत्र होने के कारण जिम्मेदारी भी बड़ी है और ग्रामीण क्षेत्र है। ग्रामीण क्षेत्र होने की वजह से ग्राम जो प्रधान हुआ करते थे, ग्राम प्रधानों ने कोई विकास और विकास के कोई कार्य किए नहीं हैं। तो इस वजह से जो है जो हम लोग जो है भ्रमण कर रहे हैं क्षेत्र का, अपने बड़ा क्षेत्र है, काफ़ी क्षेत्र में फैला हुआ है और नई कॉलोनियाँ हैं और नई कॉलोनियाँ होने की वजह से सीवर लाइन की व्यवस्था नहीं है, सड़कों की व्यवस्था नहीं है, सड़कें कच्ची हैं और जो है गंदगी है, साफ़ सफाई है नहीं बिल्कुल।
स्कूलों का स्तर, सरकारी प्राइमरी स्कूलों का स्तर बिल्कुल गिरा हुआ है। उनकी जैसे कि साफ़ सफाई है, उन, उनका सुंदरीकरण है, उनका सुंदरीकरण है और पार्कों की कमी है, जैसे कि हमारे बुजुर्ग
हाँ, जैसे कि वो जो वार्ड है पहले दो विधायकों के बीच में आता था, लेकिन कोई पार्षद वहाँ पे नहीं था, तो जिसके कारण दो पार्षद आप जो दो विधायक थे आपस में लड़ते थे कि विकास ये करेंगे ये करेंगे, लेकिन वहाँ की जनता जो है विकास से एकदम ओझल थी।
जी।
तो क्या लगता है आप जिस तरीके से यहाँ पे उतरे हैं, जनता का कितना सहयोग मिल रहा है?
देखिए, जनता का सहयोग मिल रहा है, जनता के बीच में जा रहे हैं, अपनी बात रख रहे हैं और जनता का आशीर्वाद और प्यार मिलेगा और पूर्ण उम्मीद है, पूर्ण भरोसा है कि जनता विश्वास देगी। और मैं सम्मानित जनता से भी कहना चाहता हूँ, जानकीपुरम तृतीय वार्ड संख्या बाईस की जनता से कहना चाहता हूँ कि एक बार अपना प्यार आशीर्वाद दें। आपके बीच में सेवक बन के आया हूँ, सेवा करूँगा। हम लोग को जुमलेबाजी करना आता नहीं, जुमले कर नहीं पाते हैं। हम जो वादे करेंगे, जो विकास की बातें करेंगे, जो मुद्दे होंगे, जो भी आ, सरकारी जनकल्याण योजनाएं होंगी, उनको लागू कराना पूर्णतः बढ़ चढ़ के क्षेत्र में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा अट्ठारह से बीस घंटा काम करने की ज़रूरत है। क्षेत्र बड़ा होने के कारण ग्रामीण इलाके हैं और बहुत मूलभूत सुविधाएं नहीं हैं, जो कि लागू करना सबसे बड़ी प्राथमिकता है।
आप लोगों के बीच भी पहुंचे हैं, लोगों ने अपनी ज़्यादा क्या कुछ समस्याएं बताई, क्योंकि जिस तरीके से नगर निगम का जो चुनाव होता है वो गंदगी को लेकर होता है, सीवर को लेकर के होता है, लेकिन अभी तक आपके बीच समस्याएं कौन सी सामने आई हैं?
देखिए, समस्या यही है कि जो है जब जा रहे हैं कॉलोनियों में सबसे बड़ी दिक्कतें यही हैं कि सड़कें नहीं हैं, सड़कें नहीं हैं, पानी निकलने का निकास नहीं है, बहुत सारी गंदगियां हैं, गंदगी इलाके में है और जो है मान के चलिए कि जो है सड़कों वगैरह को जोड़ना और जो है यही सारी बातें आ रही हैं सामने कि जो है विकास नहीं हुआ है बिल्कुल। अभी जो है हमारा क्षेत्र जो है बिल्कुल एकदम विकास से एकदम दूर दूर तक कोसों दूर है। तो यही हमारी प्राथमिकता है, यही जनता चाहती है कि जो भी आए, जिसको चुना जाए, वो कम से कम विकास करे, काम करे। जनता को सभी से बहुत उम्मीदें हैं, लेकिन मैं आश्वासन दिलाना चाहता हूँ जानकीपुरम तृतीय वार्ड संख्या बाईस की सम्मानित जनता को कि आप अपना प्यार, आशीर्वाद और दुआ दीजिए। और मैं पूरा पूरा मैं भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि पूरा अपने जानकीपुरम तृतीय वार्ड संख्या बाईस को सुंदर, स्वच्छ और जितना विकासशील हो गया उतना मैं करके दिखाऊंगा।
तो ये हमारे साथ कांग्रेस के प्रत्याशी मोहम्मद शमीम कुरैशी थे, जिन्होंने बताया कि जो क्षेत्र में विकास को लेकर के मुद्दा है, फिलहाल जब ये क्षेत्र में गए तो इनको वहां पर विकास नहीं मिला, लेकिन अब लोगों के बीच यही सवाल है, क्या फिर इस बार भी चुनाव में केवल मुद्दा रह जाएगा या फिर विकास होगा। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV, lucknow.
तो लगातार प्राइम टीवी की टीम हर एक वार्ड में जा रही है, हर एक वार्ड की पड़ताल कर रही है, साथ ही उन सभी वार्ड के प्रत्याशियों से बातचीत करने की कोशिश कर रही है कि आखिर उस वार्ड के लिए अगर वो चुनाव जीतते हैं तो क्या कुछ काम करेंगे और ऐसे कौन-कौन से मुद्दे हैं जिसे लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं और जनता का समर्थन मांगने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे खास कार्यक्रम नगर संग्राम में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।